क्पेज के प्रथां प्रहामंतरी सद्धा वाला भाईपह बतेल हो सकते हैं कहीं कंग्रेश सी भी चाहते था कि मेरी प्रहामंतरी बनना लेकिन मात्मा गांदी ने उन्हें नहीं चुना। ये अपर समें रब प्रसी गधन के बाद से चला हरा है। यह जानते हैं कि सदावला भाई बतेल के एक कामयाफ प्रसास हैं उन्हें के बापजूर आखी गांधी न उन्हें प्रयामंत्री के लिए क्यों ने चुना यह सब जानते हैं कि भारत के लौप पुरूस के रूप में बचाने जाने वाले सदा पतेल एक रिर्पर्टिक के रा हैं साल 1946 में 1946 में 1946 में जैसे जैसे भारत को आजादी मिलने के उमीडे बढ़ रही थी वैसे वैसे कॉंग्रेस के द्वाड़ा सरकार के कथन की प्रक्रिया भी सुड़ू हो चुके थी सभी की निगाहे कॉंग्रेस के अध्याक्स के पर परते की हुई थी क्योंकि यह लगव से अध्यक्सपत का चुनाव ना हो पाने के काहिन मौलाना अबुलका लाम आजाद ने ही कॉंग्रेस के अध्यक्सपत की कमान संभाली होती है 1946 में अध्यक्सपत के लिए चुनाव होने थे मौलाना आजाद भी चुनावे भाग लेना चाहते थे और साथी परहा मंद्री भी बनने के रिए इच्छुक थे लेकिन महात्मा गांदी के साथ मना करने के बार उने यह विचाट छोड़ना पड़ा मौलाना आजाद को मना करने के साथ साथ गांदी ने यह जाहिर कर दिया था कि उनका समर्थन नेहरू के साथ 29 अपरेज 1946 को अटेक्स पड़ के लिए नामंकन अरने की आकरीता थी इस नामंकन में सबसे चुकाने वाली बात यह थी नेहरू ने गांदी के समर्थन के बार भी राज की कॉंग्रेस समिटी की दो आड़ा समर्थन नहीं मिला चिर्फ इतना ही नहीं 15 राज्यों में से करीबन 12 राज्यों ने सरदार पटेल को कॉंग्रेस के अटेक्स के रूप में प्रस्टाविट किया और बाकी 3 राज्यों ने किसी का भी समर्थन नहीं किया डूएल राज्यो द्वारा मिला समर्थन सरकार को आईम सरदार पटेल को अध्यक्ष बनाने के लिए काफी था गांधी चार्टे थे कि नहरू कॉंग्रेस के अध्यक्षपद को संभाले इसले उन्होंने जेपी क्रिपलानी पर दबाब डाला कि वे कॉंग्रेस कारे समर्थन के कुछ सदस्यों को नहरू को समर्थन देने के लिए राजी करें गांधी के दबाब में कृपलानी जीन ने कुछ सदस्यों को इस बात के लिए मनाव दिया नहरू को समर्थन दिलवाने के लिए जो गांदी कर रहे हैं वो कॉंग्रेस के समर्थान के खिलाफता सिर्फ इतना ही नहीं इसके बाद गांदी ने सर्दा पटेल के मुलाकाट पर कॉंग्रेस अध्यक्ष के उमिदवार की तोर से हट जाने का निगुएक किया सर्दा पटेल सारी कुट निटी को समस्ते हुए भी कॉंग्रेस की एक ता बनाई रखने के लिए गांदी के ये निगा सीखा कर लिए जिसके कारण नहरु प्रधान मंत्री के पट के उमिदवास बन गए लेकिन इससे एक सवाल पैड़ा हो गया कि आखिर गांदी ने ऐसा किया क्यों साइध ये और जादा बड़ा सवाल तब बन गया जब सर्दा पटेल के उमिदवार के पट से हतने की खवा सुनकर आद्यन प्रसाद के मूँग से एक ही बात निकली कि एक बाफिर गांदी ने अपने जहते चमकदा चेहरे के लिए अपने विश्वास पर सैनिक की कुरवा नहरू और पतेल के प्रती गांधी के रुख पर हुए अध्यन के अनुसार गांधी को मौडन वीचार पसंद थे जिसकी जलक उन्हें विदेश में पर नहरू में दिखती थी उन्हें लगता था कि नहरू की नर्म निटी देश के लिए सफल साबित होगी दूसरी वज़ा कि हार को अपनी हार के रूप में देख रही थे कुछ सुत्रों का कहना है कि नहरू ने तो गांधी को अध्यक्ष नहीं बनाए जाने पर अलग बादी बनाने तक कि धमकी देखी जिसे अंग्रेजों को भारत की आजारी जालने में मौका में जाता और साथी वा पूरे जित हो जाते इसी के चलते गांधी ने अपनी वीट्व पावर का इस्टमाल नहरू के बख्ष में किया शाय यही वज़ा है कि गांधी ने यह कहा भी था कि बख्ष के पड़क और सत्ता की लाल्चा में नहरू अंध्य हो गया है धन्यवाद